Hello and welcome dear students. So आज हम लोग करेंगे Assam Geography, ठीक है, very very important for your upcoming ADRE exam, ठीक है। Assam government any recruitment exam Assam geography is a must, ठीक है। और Assam Geography से मैक्सिमम लोकेशन बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, टू रिमेंबर, ठीक है। सो आपको Assam Geography पूरी तरीके से करनी चाहिए और अगर आप मेरे साथ इस वीडियो में बने रहते हैं तो ये गारंटी रहेगी कि आपका पूरा Assam Geography क्लियर हो जाएगा, ओके। और ये जो क्लास 10 के बच्चे हैं वो लोग भी देख सकते हैं, okay. And all the competitive exam including APSC, Assam geography is must, ठीक है। So let us start now Assam geography. पहले हम Assam के मैप को देखेंगे, ठीक है। Assam का अगर हम लोग, आ, पहले हम लोग लॉन्गिट्यूडिनल एक्सटेंशन देखते हैं, 89.42 डिग्री ईस्ट से लेकर आपका 96 डिग्री ईस्ट तक इसका लॉन्गिट्यूडिनल एक्सटेंशन है, ओके। और लैटिट्यूडिनल एक्सटेंशन देखें तो 24.24 डिग्री 8 मिनट नॉर्थ से लेकर 28 डिग्री 2 मिनट नॉर्थ तक, क्लियर। उसके बाद और इंपॉर्टेंट चीज आपको जाननी चाहिए कि Assam shares international boundary with two countries. दो कंट्री के साथ Assam इंटरनेशनल बाउंड्री शेयर करता है, एक तो है आपका भूटान और दूसरा है आपका बांग्लादेश, ठीक है। सो Assam दो कंट्री के साथ इंटरनेशनल बाउंड्री शेयर करता है, Bhutan and Bangladesh, clear. Next, Assam also shares its boundary with different north eastern states. कौन कौन से नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स के साथ Assam अपना बाउंड्री शेयर करता है देख लीजिए। Meghalaya, Tripura, Mizoram, Manipur, Nagaland, Arunachal, as well as West Bengal, ठीक है। सो Assam कौन कितने ऐसे स्टेट है जिसके साथ अपना बाउंड्री शेयर करता है? वेस्ट बंगाल 1, मेघालय 2, आपका त्रिपुरा 3, मिजोरम 4, मणिपुर 5, नागालैंड 6 और अरुणाचल 7, ठीक है। इसमें से 6 आपका नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट है, ओके। और जो वेस्ट बंगाल है it is eastern state of India. Do remember, एक क्वेश्चन आता, आ, आ सकता है कि do Assam share its boundary with Sikkim? No, ठीक है। Assam do not share its boundary with Sikkim, Though Sikkim is also part of North East India, but Assam do not share its boundary with Sikkim. Clear? देख सकते हैं अभी Assam के से इंटरनेशनल बाउंड्री जो है इट इज 528.8 किलोमीटर। कौन-कौन से ऐसे डिस्ट्रिक्ट हैं जो Assam का है और वो बाउंड्री शेयर करते हैं इंटरनेशनल? देखिए Assam भूटान का इंटरनेशनल बाउंड्री है विच इज 265.8 किलोमीटर। उदालगुरी, चिरांग, बाक्सा, कुकराझार, ये चारों डिस्ट्रिक्ट को एक साथ बीटीसी भी बोलते हैं, बोडोलैंड टेरिटोरियल काउंसिल, ओके, या फिर बीटीएडी रीजन भी बोलते हैं। क्लियर? नेक्स्ट, Assam बांग्लादेश के साथ बाउंड्री शेयर करता है 263 किलोमीटर। इसमें से धुबरी और साउथ सलामारा दोनों शेयर करते हैं 134 किलोमीटर, कछार 33.6 किलोमीटर और करीमगंज 95.4 kilometre. Okay, let us move ahead. Very very important, ये जो डायग्राम था बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, इसमें से ही बहुत सारे क्वेश्चन बनेंगे आपका। ओके, नेक्स्ट, Assam का फिजियोग्राफिक डिवीजन अगर हम देखें तो Assam is mainly divided into three physiographic division, Brahmaputra valley, Karbi Anglong and North Cachar hill district जिसे डिमा हासाओ कहते हैं, ठीक है, Barak और सुरमा वैली। ओके, पहले Brahmaputra वैली के बारे में पढ़ते हैं। Brahmaputra valley it is actually flood plain और alluvial plain which is created by the large flow of the river as it carries large volume of sediments each and every year, due to which after passage of time due to alluvial deposition the Brahmaputra valley created. ठीक है, क्योंकि फ्रीक्वेंट फ्लड्स होते रहते हैं। Brahmaputra वैली को समझने के लिए आपको Brahmaputra को समझना पड़ेगा, द रिवर Brahmaputra. इसका high annual, very high annual discharge है, fifth largest river in the world. ठीक है, सीजनल वेरिएशन भी बहुत हाई है, डायनामिक है। Average width of the Brahmaputra valley is it is 80 kilometre. जैसे ये और ये हिस्सा ये 80 किलोमीटर है Brahmaputra वैलीज का। Okay, and average width of the river Brahmaputra it is 5.46 kilometre. Culturable area जहां पर एग्रीकल्चर कर सकते हैं it is 12.15 million hectares which is 6.2% of the country. ठीक है, और ये जो Brahmaputra वैली है it actually lies in the Bhabar and Terai zone on the foothills of Himalayas.
Okay, and it is also the zone of tall grass and damp soil which is ideal for the wildlife and thick forest. Okay, let us move. These are the chor areas which is created on Brahmaputra river. These are Sapori areas. There also the population is very thick. Okay, next most important चीज आपको पढ़ना है, the largest river island in the world which is Majuli island. और ये बना कैसे है ये आपको याद रहे। तीन रवि, there are three rivers due to this, ये जो दुनिया का सबसे बड़ा रिवर आइलैंड है ये फॉर्म हुआ है। ठीक है, सो कौन से वो तीन रिवर है? एक तो नॉर्थ डायरेक्शन से आता है आपका सुबनसिरी, ठीक है, Brahmaputra इटसेल्फ जो यहां से जाता है, और Brahmaputra का ही एक डिस्ट्रीब्यूटरी है which is Kherkutia. Okay, तो these three rivers Brahmaputra, Subansiri and Kherkutia. Okay, 1890 में Brahmaputra का जो एरिया था that was 1250 square kilometre, but nowadays it is just 515 square kilometre left. Experts का यह मानना है कि 2040 साल तक Brahmaputra will face extinction on Majuli island. ठीक है, इसीलिए फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन के तहत 1075 करोड़ का एक पैकेज रिलीज किया गया ताकि एम्बैंकमेंट कम रोड बन सके in order to protect the largest river island in the world which is Majuli. Clear? Next, अभी हम लोग पढ़ेंगे Barak वैली। देखिए Barak वैली में आपका तीन डिस्ट्रिक्ट आते हैं। There are three district in Barak valley area. Okay, कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट है मैं बता देता हूं। Barak वैली में आता है आपका कछार, करीमगंज और हैलाकंदी। ठीक है, these are the three districts in Barak valley region. ये जो Barak वैली या सुरमा वैली है ये Barak रिवर का ओरिजिनेशन की वजह से ही हुआ है, बिकॉज ये जो Barak रिवर है ये ओरिजिनेट होता है लियानकुले विलेज मणिपुर में, उसका लेंथ है 900 किलोमीटर। ठीक है, और ड्यू टू दिस ओनली ये Barak वैली रीजन क्रिएट हुआ है। ओके, Barak का कुछ इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज है, हम बाद में जब रिवर सिस्टम पढ़ेंगे तब पढ़ेंगे, इस बार हम बता देते हैं कुछ important tributaries of Barak river: Katakhal, Jiri, Chiri, Madhura, Longai, Sunai, Rukni, Shingla. ठीक है, कार्बी आंगलोंग एंड आपका north Cachar hills which is Dima Hasao.
ओके, इसका जियोग्राफिकल एक्सटेंशन देखें, ये जो कार्बी आंगलोंग है it is actually an extension of the Meghalayan plateau का ही एक्सटेंशन है, which is a itself is a part of the peninsular plateau. Okay, together they form part of the north eastern plateau region. इसका ओरिजिन जो है कार्बी आंगलोंग का ओरिजिनल ओरिजिन जो इंडियन सबकॉन्टिनेंट का जो प्लेटूज है उसका ही पार्ट है। Actually it is a part of the Gondwana land. अगर आप लोगों ने कंटिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी पढ़ी होगी आपको पता है, which is given by Alfred Wegener. उसमें क्या कहा जाता है कि पूरे दुनिया पहले एक लैंड मास था, पूरे दुनिया में एक ही लैंड मास था जिसका नाम था पेंजिया, और उसके चारों ओर एक वाटर बॉडी था जिसका नाम था पेंथालासा। ठीक है, बीच में से एक समुंदर पास होता है, ऐसे ये लैंड मास था, बीच में से एक समुंदर पास होता है विच इज टेथाइस सी, जिसकी वजह से नॉर्थ में एक टुकड़ा गया जिसका नाम पड़ा लोरेशिया, और जो साउथ में गया उसका नाम पड़ा Gondwana land. And due to further drifting present day को जो कंटिनेंट्स है ये फॉर्म हुए हैं। क्लियर? ये जो गोंडवाना लैंड है उसी का पार्ट है आपका कार्बी प्लेटू। ये जो सेपरेशन हुआ है ड्यू टू राजमहल गैप, या इसे मालदा गैप भी बोलते हैं, बिकॉज कार्बी आंगलोंग प्लेटू जो है it is part of actually extension of the Meghalayan plateau, and ये पूरी तरीके से एक्सटेंशन है छोटा नागपुर प्लेटू का, but due to this Rajmahal Garo gap now it is segregated और सेपरेटेड। क्लियर? कार्बी आंगलोंग का मेजर जो कंपोजिशन है वो क्या है? Metamorphic rocks, igneous rocks and the sedimentary rocks. Types of rocks अगर आपको पता होगा, तीन तरीके का रॉक्स है, metamorphic, sedimentary and igneous. Okay, अच्छा, सब पार्ट्स हम देखते हैं। दो hill lobes which is unequal size separated by what? Kopili valley. Okay, इसीलिए उसको क्या कहते हैं? West Karbi Anglong and east Karbi Anglong. Kopili की वैली की वजह से ये सेपरेट हो गया है। वेस्ट लोब में जो है इट इज, इसे कहते हैं हेमरेन प्लेटू, और ईस्टर्न लोब को कहते हैं मिकिर और रेंगमा हिल्स। ओके, इसका रेडियल ड्रेनेज है, mainly east flowing rivers are क्या क्या है? हरियाजन, देवपानी, नामबोर, दतुरंग, कल्याणी, डिफ्लो। एंड वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स कहां पर? इन दैट, uh, यहां पर वेस्ट कार्बी आंगलोंग में Chaplana, Diju, ना Naoi, Dikharu, Jamuna. Average height of this plateau वो 600 मीटर है और टू हाईएस्ट पिक बोल सकते हैं ऑफ आपका कार्बी आंगलोंग प्लेटूज। एक का नाम है डम्बाक्सो, दूसरे का नाम है सिंहासन। डम्बाक्सो इट इज 1363 मीटर और जो सिंहासन है इट इज 1359 metre. Clear? So these are the two highest range और highest peak of Karbi Anglong plateaus, Dambakso and Singhasan. Borail range जिसे एनसी हिल्स भी कहते हैं उसी का ही पार्ट है। ये एक ऐसा माउंटेन रेंज है, इट कनेक्ट्स नागा हिल और शिलोंग प्लेटू को कनेक्ट करता है। It is highest hill range in Assam, Assam का हाईएस्ट हिल रेंज है। क्लियर? एंड एनसी हिल्स का जो हाईएस्ट पीक है जो Assam में ही आता है, which is Laike peak, 1959 metre. Clear? Okay okay. अभी हम लोग Assam के मैप को ध्यान से देखेंगे और कितने डिस्ट्रिक्ट्स है वो भी देखेंगे। Assam का डिस्ट्रिक्ट्स को अगर हम देखना है तो एक चीज याद रखिए, Assam को पांच डिवीजन में बांट सकते हैं, ठीक है। अपर Assam, ठीक है, north Assam, central Assam, Barak valley और लोअर Assam. ये पांच डिवीजन में अगर हमने बांट दिया तो डिस्ट्रिक्ट्स को याद करना आसान रहेगा। अपर Assam में आपका एकदम जो ईस्टर्न मोस्ट डिस्ट्रिक्ट है तिनसुकिया, डिब्रूगढ़, साउथ वाला पहले देखते हैं उसके बाद नॉर्थ वाले देखेंगे। तिनसुकिया, डिब्रूगढ़, चराइदेव, शिवसागर, जोरहाट, गोलाघाट, Majuli, Lakhimpur, Dhemaji. So these are the districts of Upper Assam. Again I am repeating, Tinsukia, Dibrugarh, Charaideo, Sivasagar, Jorhat, Golaghat, Majuli, Lakhimpur, Dhemaji. Clear? Upper Assam हो गया। अगर नॉर्थ Assam में देखें, उदालगुड़ी, दौरंग, सोनितपुर, उदालगुड़ी, दौरंग, सोनितपुर। क्लियर? सेंट्रल Assam में देखें, मोरीगांव, नगांव, कार्बी आंगलोंग, वेस्ट कार्बी आंगलोंग, डिमा हसाओ। सो सेंट्रल Assam में आपके पांच डिस्ट्रिक्ट आते हैं as per this map only.
मोरीगांव, नौगांव, वेस्ट कार्बी आंगलोंग, डिमा हसाओ, कार्बी आंगलोंग। ओके, और Barak वैली रीजन में तीन डिस्ट्रिक्ट आते हैं, कछार, हैलाकांदी, करीमगंज। ओके, अभी हम लोअर Assam में चलते हैं। लोअर Assam में पहले नॉर्थ वाले डिस्ट्रिक्ट देख लेते हैं, बाक्सा, चिरांग, कोकराझार। ठीक है, सेंट्रल वाले देखते हैं, नलबाड़ी, बरपेटा, बोंगाईगांव। और एकदम साउथ वाले देखेंगे, कामरूप मेट्रो, कामरूप, ग्वालपाड़ा, धुबरी, साउथ सलामारा, मानकछार। ठीक है, सो ये है आपके Assam के districts, but there are some changes too. Thirty first December 2022 को Assam कैबिनेट ने डिसाइड किया कि वो न्यूली कार्व्ड जो डिस्ट्रिक्ट्स थे उनको मार्च कर देंगे थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2022 को। डेट याद रखिए, डेट के ऊपर भी क्वेश्चन पूछेंगे। जैसे तामुलपुर बाक्सा जो डिस्ट्रिक्ट है, बाक्सा, यहां से एक डिस्ट्रिक्ट निकलता है जिसका नाम है तामुलपुर। हो गया। नेक्स्ट, बरपेटा से एक डिस्ट्रिक्ट निकलता है विच इज बोजाली, यहां पर ये वाला हिस्सा क्या है, यहां से मैं एरो मार्क लगाता हूं, बोजाली। ओके, नौगांव से एक डिस्ट्रिक्ट आया विच इज हुजाई, ये यहां पर ये वाला हुजाई। और सुनितपुर से एक डिस्ट्रिक्ट निकला विश्वनाथपुर, ये विश्वनाथ, विश्वनाथ हो गया। So these are the four districts. Thirty first December 2022 में Assam कैबिनेट ने डिसाइड किया इनको मार्च कर देंगे। But on twenty fifth August 2023 Assam chief minister Himanta Biswa Sarma ने अनाउंस किया कि जो चार न्यूली मार्च डिस्ट्रिक्ट थे, Biswanath, Hojai, Bajali and Tamulpur, original district से जो मार्च किया थे, ठीक है, वो फिर से डिस्ट्रिक्ट बन जाएंगे। ओके, तो फिर से अगर डिस्ट्रिक्ट बन गया तो at present there are 35 districts in Assam. कितने डिस्ट्रिक्ट्स है? 35 डिस्ट्रिक्ट्स इन Assam. क्लियर? हम फिर से एक बार डिस्ट्रिक्ट्स को देखते हैं।
Okay, अपर Assam में आपके कितने हैं? तिनसुकिया, डिब्रूगढ़, चराइदेव, शिवसागर, जोरहाट, गोलाघाट, माजुली, लखीमपुर, धेमाजी। ओके, नॉर्थ Assam में आपका पहले तीन था, अभी चार हैं, सुनितपुर, विश्वनाथ, उदालगुड़ी और आपका क्या, दौरंग। ओके, सेंट्रल Assam में मोरीगांव, नौगांव, कार्बी आंगलोंग, वेस्ट कार्बी आंगलोंग, होजाई, डिमा हसाओ। Barak वैली रीजन में तीन ही है, कछार, हैलाकांदी, करीमगंज। लोअर Assam में अगर हम साउथ की तरफ देखें, ओके, अभी हम लोग लोअर Assam वाले डिस्ट्रिक्ट देखते हैं। आपका कामरूप मेट्रो, कामरूप, ग्वालपाड़ा, साउथ सालमारा, धुबड़ी। और सेंट्रल वाला अगर देखें, नलबाड़ी, बरपेटा, बोंगाईगांव। बोंगाईगांव के ऊपर, अ, बरपेटा के ऊपर है आपका क्या, बोजली, ठीक है, बरपेटा से निकला बोजली। देन यू हैव, uh, तामुलपुर जो बाक्सा से निकला है, बाक्सा, तामुलपुर, चिरांग, कोकराझार, ठीक है। So at present there are 35 districts in Assam. कितने डिस्ट्रिक्ट्स है? 35। ओके, अभी हम लोग Assam के सॉइल के बारे पढ़े, बारे में पढ़ेंगे, सॉइल्स ऑफ Assam, ठीक है। सॉइल्स ये है, this is the map of soil map. Soil के different types of soil, alluvial है, पिटबॉन्ड सॉइल है, देन लेटराइटिक सॉइल है, वो देख लेंगे। पहले alluvial soil, alluvial soil is Brahmaputra और Barak plains, बहुत सारा जो, अ, high volume of, uh, silt is carried each and every year during the flood. Due to deposition of this silts क्या हो जाता है, एलुवायल plains क्रिएट हो गया। और तो alluvial soil is impo-, uh, very common Barak valley में भी और आपका Brahmaputra वैली में भी। Okay, these are very much rich in nitro, uh, आपका most minerals, but they lack nitrogen and humus. Piedmont soil ये northern zone along the Himalayan foothills आपको मिलेगा। इसमें भाबर सॉइल भी है, जैसे Assam अरुणाचल बॉर्डर में मिलेगा up to the Subansiri river. Terai soil भी है जो भाबर सॉइल के थोड़ा साउथ में तराई सॉइल मिलता है up to Dihing river. Bhabar soil normally narrow zone में पाया जाता है और Terai soil which are rich in nitrogen but deficient in the phosphate.
Mainly three main components for good agriculture या फिर बोल सकते हैं गुड क्रॉप कल्टीवेशन, ये होता है आपका एन, पी और के, नाइट्रोजन, फॉस्फोरस और पोटाशियम, ये तीन चीज चाहिए होता है। ओके, हिल सॉइल्स में आपका रेड सैंडी सॉइल्स मिलेगा जो Assam मेघालय बॉर्डर में है, कार्बी प्लेटू में है, Barail ranges of the North Cachar hills which is Dima Hasao and some part of the Cachar also. Okay, then you have red loamy soils, ये आपको मिलेगा कहाँ? Present in the southern foothill belt of the Assam border with Arunachal, Nagaland, Karbi plateau, Barail hills of North Cachar hills and parts of the Assam Mizoram border. इसमें रेड लूमी सॉइल मिलेगा। लेटराइटिक सॉइल्स जो आपको प्रीडोमिनेंटली एनसी हिल्स में मिलेगा, कार्बी प्लेटू में मिलेगा जो south, southern part of the Karbi plateau and parts of the Hamren sub division. Southern Golaghat district जो एक्चुअली क्या है, अपर Assam का डिस्ट्रिक्ट है, northern Barak plain, highly weathered, mineral deficient है lateritic soil and generally unsuitable for cropping. Cropping इतना अच्छा से नहीं हो पाता, पर प्लांटेशन क्रॉप्स जैसे कि टी हो गया, रबर हो गया, कॉफ़ी हो गया, इसके लिए लेटराइटिक सॉइल्स अच्छा होता है। सो, कितने टाइप के सॉइल हमने देखे? आपका एलुवायल सॉइल, पिडमोंट सॉइल जो भाबर, पिडमोंट के अंदर भाबर और तराई भी आते हैं। हिल सॉइल्स में red sandy soil, red loamy soil and last lateritic soil. अभी हम लोग Assam के क्लाइमेटिक सीजन्स के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। एक्सेस रेनफॉल जोन आपको मिल जाएगा, ये यहाँ पर बहुत ज़्यादा बारिश होता रहता है, विच इज़ क्लोजर टू आपका मेघालय, जो wettest place of the world भी बोल सकते हैं, या फिर वेटेस्ट प्लेस ऑफ एशिया जो मौसिनराम मेघालय के किनारे है, इसलिए ये जगह एक्सेस रेनफॉल होता है। ओके, जैसे आपका कार्बी आंगलोंग एरिया में या फिर some part of the Golaghat district आपको क्या मिलेगा, यहाँ पर रेन डेफिशिएंट मिलेगा, ठीक है। सो देख लेते हैं, पहला मानसूनल क्लाइमेट, जो Assam जो है वो मानसूनल क्लाइमेट में ही आता है, दैट इज आप कह सकते हैं कि बारिश अच्छा खासा होता है। एस कारण यह है कि Assam जो है वो हिमालय के फुट हिल्स में ही आता है, हिमालय का ईस्टर्न एक्सटेंशन के फुट हिल्स में आता है, इसीलिए जो, अ, मानसून वाइंड है ये हिमालय ट्रैप कर लेता है, जिसकी वजह से हेवी रेनफॉल दिखाई देता है साउदर्न स्लोप में। चार क्लाइमेटिक सीजन है। प्री मानसून जो समर सीजन में होता है, मार्च से मई महीने तक थंडरस्टॉर्म ज़्यादा होता है, और जो डस्ट रेजिंग स्क्वेल्स भी आते हैं जिसे बोडोसिला भी कहते हैं, locally known Bordosila, okay, in Assam, जिसे प्री मानसून सीजन जिसमें स्टॉर्म भी आते हैं, तूफान वगैरह आते हैं, उसी को in West Bengal it is known as Kalbaishakhi.
Baisakhi, it is in West Bengal. वही चीज़ को Assam में बोलते हैं Bordosila. Okay, it favours tea cultivation, jute cultivation, ahu rice cultivation. Monsoon season मई से अर्ली जून से शुरू होता है, सितंबर अक्टूबर तक चलता है, ठीक है। मानसून 70% जो एनुअल रेनफॉल है इसी मानसून सीजन में होता है। And it is important for sali rice which is the main crop, ठीक है, this is the food crop. Okay, retreating monsoon जो सितंबर से मिड नवंबर तक चलता है, and it is characterised by fog, जिसमें फॉग भी दिखाई देते हैं, and withdrawal of south west monsoon. Dry winter season नवंबर से फरवरी महीने तक चलता है, टेम्परेचर कम होता है, मॉर्निंग में फॉग दिखाई देता है, रेनफॉल भी कम हो जाता है। दिसंबर और जनवरी ड्राइएस्ट मंथ होता है, जनवरी सबसे ज़्यादा ठंडा होता है Assam में, coldest month. Okay, now impact of western disturbances is noticeable during this season, जिसे बोलते हैं ड्राई विंटर। तो चार इंपॉर्टेंट क्लाइमेटिक सीजन मिला है आपका, प्री मानसून, समर सीजन जिसे बोलते हैं, मानसून, रिट्रीटिंग मानसून और ड्राई विंटर, ठीक है। रेनफॉल डिस्ट्रीब्यूशन अगर Assam के देखें, रेनफॉल डिस्ट्रीब्यूशंस अपर Assam में जैसे, जैसे जिनका हाई रेनफॉल होता है, लखीमपुर, धेमाजी, डिब्रूगढ़, तिनसुकिया। लोअर Assam में district running among the Himalayan slopes बहुत ज़्यादा रेनफॉल दिखाई देता है लोअर Assam में, जैसे आपका बीटीसी रीजन, बीटीएडी रीजन या बीटीसी रीजन, कोकराझार, बाक्सा, उदलगुड़ी, ठीक है, ये सब में आपको बहुत ज़्यादा दिखाई देता है। Okay, Barak valley region, upper Assam जैसे high rainfall south west monsoon के लिए क्योंकि ट्रैप हो जाता है। Lower Assam also receive high rainfall due to the south west monsoon and Barak valley receives high rainfall due to influence of cyclones as well as south west monsoon. क्यों? क्योंकि बांग्लादेश के नज़दीक है, बे ऑफ बंगाल के नज़दीक है, इसीलिए साइक्लोन का कुछ इन्फ्लुएंस होता है, इसीलिए Barak valley also receives high amount of rainfall. Okay, अभी हम लोग पढ़ेंगे biodiversity of Assam, biodiversity. Okay, so Assam is part of actually transitional zone between India, Indo Malayan और इंडो चाइनीज बायोग्राफिकल रीजन का है। Assam का फॉरेस्ट एरिया जो रिकॉर्डेड किया गया है, रिकॉर्ड किया गया है 26,832 स्क्वायर किलोमीटर, जिसमें से 34.21% geographical area of total Assam, ठीक है। रिजर्व फॉरेस्ट, इसमें से रिजर्व फॉरेस्ट कितने हैं, 66.58% और अनक्लास्ड फॉरेस्ट है 33.42%।
ओके, अभी हम लोग बायोडाइवर्सिटी जब पढ़ रहे हैं तो different forest types in Assam देखते हैं। पहला हो गया एवरग्रीन, मतलब हमेशा ग्रीनरी रहती है, ठीक है। It occurs in such areas जहां पर रेनफॉल ज्यादा होगी, बारिश जहां पर ज्यादा होगी, डेफिनेटली यहां पर क्या होगा, ग्रीनरी रहेगी। तिनसुकिया, डिब्रूगढ़, शिवसागर, जोरहाट, एनसी हिल्स, कछार, हाइलाकांदी, ठीक है। Small area also occurs Himalayan foothill में, जैसे लखीमपुर, धेमाजी और Sonitpur. Important evergreen forest of Assam, Hollong which is the state tree of Assam, Nahar, Gurjan and Makai. Okay, Hollong क्या है? State tree, state tree of Assam क्या है? होलोंग, याद रखिए आप लोग, ठीक है। उसके बाद आता है आपका सेमी एवरग्रीन। ये प्राइमरी बाबर और दुआर बेल्ट में आपको मिलेगा। High rainfall but evergreen belt के जैसा इतना रेनफॉल नहीं है। कहाँ कहाँ आपको दिखाई देगा? Kokrajhar, Bongaigaon, Barpeta, Darrang, Sonitpur. Also found in Jorhat, Golaghat, Nagaon, Karbi Anglong and Barak valley regions. Main आपको याद रखना है सेमी एवरग्रीन फॉरेस्ट में क्या क्या इंपॉर्टेंट फॉरेस्ट जो पेड़ आते हैं वो देखना है। शिरीष, कदम, ओटेंगा, कोलाजाम। डेसिडियस फॉरेस्ट जहां पर रेनफॉल कम होता है, जैसे Nagaon, Morigaon, Kamrup and parts of the Nalbari and Barpeta district, Darrang, Dhubri, Kokrajhar, Goalpara. कौन से ऐसे इंपॉर्टेंट ट्रीज यहाँ पर पाए जाते हैं डेसिडियस फॉरेस्ट में? साल ट्री, अदर इंक्लूड गमारी, तितसपा, ठीक है। नेक्स्ट है डिग्रेडेड स्क्रब लैंड। डिफॉरेस्टेशन की वजह से ये हो चुका है क्योंकि यहाँ पर बारिश एकदम कम आपको दिखाई देगा, ठीक है। Subtropical broad leaf hills forest आपको दिखाई देता है and pine forest also sometimes आप देख सकते हैं, पाइन ट्री ऐसे शेप होता है उसका, ठीक है। अच्छा, अभी हम देखेंगे important forest conservation measures taken by Assam government. पहला, प्रोटेक्टेड एरियाज घोषित किया गया है। प्रोटेक्टेड एरिया नेटवर्क Assam में 3925 स्क्वायर किलोमीटर है, which is actually 5% of the total geographical area of Assam. Assam का टोटल ज्योग्राफिकल एरिया कितना है? 78,438 स्क्वायर किलोमीटर, ठीक है। इसमें से प्रोटेक्टेड एरिया है 3925 स्क्वायर किलोमीटर, ठीक है। एंड इसका लीगल स्टेटस मिला है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के तहत, ठीक है। सो फॉरेस्ट जो प्रोटेक्टेड एरियाज है उसमें क्या क्या आता है आपका? National parks, wildlife sanctuaries, conservation reserves, community reserves, ठीक है।
ये जो इंसान है आप दिखाई दे रहे हैं, इनका नाम है Jadav Payeng. He is also known as forest man of India and Assam. इन्होंने क्रिएट किया माजुली डिस्ट्रिक्ट में मोलाई फॉरेस्ट, ठीक है, which is near Kokilamukh, Jorhat. So it is one of the great, uh, example, that is the effort taken by one person and created entire forest after the 30 years journey. Okay, and another important forest conservation, uh, measure is being taken by Assam government. It is ABA, Amrit Vriksha Andolan. अभी चल रहा है 2.0, ठीक है। Assam has, uh, became the state in India which has created, which has created actually history and record of plantation, largest plantation drive in a single day under Amrit Vriksha Andolan, ठीक है। नेक्स्ट, अभी हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट चीजें पढ़ने वाले हैं। Assam में एट प्रेजेंट 7 National Parks हैं। कितने National Parks हैं? 7 National Parks. पहला आपका Kaziranga, which is also UNESCO world heritage site, जो कॉन्फ्लुएंस ऑफ 4 डिस्ट्रिक्ट के कॉन्फ्लुएंस में आते हैं, गोलाघाट, नौगांव, सोनितपुर, विश्वनाथ, ठीक है। मानस चिरांग और बाक्सा में आता है, which is in the BTAD region. Raimona entirely is in Kokrajhar. Dibru Saikhowa Dibrugarh और तिनसुकिया में आता है। Dihing Patkai is in Dibrugarh, Tinsukia. Nameri is in Sonitpur. Orang is in Darrang and Sonitpur, ठीक है। अभी हम लोग डिटेल में पढ़ने वाले हैं, clear. So how many national parks are there in Assam? There are 7 national parks. Okay, आप लोग इनके लोकेशंस देख सकते हैं। अगर ऐसा पूछा जाए कि, आ, ईस्ट से वेस्ट की तरफ आपको बताना है या फिर वेस्ट से ईस्ट की तरफ बताना है, तो ईस्ट से पह-, पहले आता है आपका डिहिंग पटकाई, डिब्रू साइखोवा, काजीरंगा, नामेरी, ओरांग, मानस, रायमोना। ये आप location based and east west extension ध्यान से देख के रखना, ये क्वेश्चन पूछ सकते हैं, ईस्ट वेस्ट एक्सटेंशन, ठीक है। जम्बल्ड वे में देंगे आपको, इससे मैच कराना पड़ेगा ईस्ट से वेस्ट तक। और कौन सा नेशनल पार्क कौन सा डिस्ट्रिक्ट में आता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। एरिया बिल्कुल नहीं पूछा जाएगा, सबसे बड़ा कौन सा है छोटा कौन सा है ये पूछ सकते हैं। एरिया के हिसाब से सबसे बड़ा तो एक्चुअली एक्सटेंडेड एरिया काजीरंगा का सबसे बड़ा है, विच इज 858, बट ऐसे माना जाता है कि मानस सबसे बड़ा है और सबसे छोटा इट इज ओरांग 78.81 स्क्वायर किलोमीटर। क्लियर।
सो ओके स्टूडेंट्स, अभी हम लोग Assam के इंपॉर्टेंट National Parks के बारे में डिटेल में पढ़ने वाले हैं, ठीक है, इन डिटेल। पहला आता है आपका काजीरंगा, काजीरंगा नेशनल पार्क। ये देखिए, it is Kaziranga National Park, clear. ये किसी एक, एक डिस्ट्रिक्ट में नहीं है, it is in the confluence of four district, चार डिस्ट्रिक्ट के कॉन्फ्लुएंस में है ये। इसमें कौन-कौन से डिस्ट्रिक्ट आते हैं? गोलाघाट, नौगांव, सोनितपुर, विश्वनाथ, ठीक है। उसका एक्सटेंडेड एरिया है 858 स्क्वायर किलोमीटर, तो लार्जेस्ट हम कह सकते हैं नेशनल पार्क काजीरंगा ही है। इसे रिजर्व फॉरेस्ट डिक्लेयर किया गया था 1908 में, उसे Wildlife Sanctuary घोषित किया गया था 1950 में, नेशनल पार्क घोषित किया गया था 11 फरवरी 1974, वर्ल्ड हेरिटेज साइट 1985, ठीक है। 2007 में काजीरंगा को प्रोजेक्ट टाइगर के तहत लाया गया और इसे टाइगर रिजर्व भी घोषित किया गया, क्लियर। एंड दुनिया में जितने भी population है of the one horn rhinoceros, उसका two third, two third population of one horn rhinoceros, ठीक है, कहां पर पाया जाता है? आपका काजीरंगा नेशनल पार्क में पाया जाता है, क्लियर। 14 सेंसस 2022 में किया गया था, जिसके हिसाब से काजीरंगा में दो सौ, two hundred numbers of one horn rhinos 4 साल में इंक्रीज हुआ है, okay. Second highest density of tiger Kaziranga में है। It is also one of the important bird area by the bird life international. So ये वास्ट एक्सपांशन के कारण it is divided into different ranges. ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, what are the ranges of Kaziranga National Park. Kaziranga National Park में चार रेंजेस आते हैं, याद रखना। बुढ़ा पहाड़ और बागोरी वेस्टर्न में आता है, बुढ़ा पहाड़ और बागोरी। सेंट्रल में आता है कोहरा, ईस्टर्न में आता है अगरातोली और नॉर्दर्न में आता है Biswanath. These are the four ranges of Kaziranga National Park. Clear, important. What are the important wildlife आपको यहां पर देखने को मिलता है? वन हंड्रेड राइनोसर्स मिलता है, elephants, Indian bison, swamp deer, sambar, hog deer, sloth bear, tiger, leopard, leopard cat, jungle cat, bog badger, capped langur, hoolock gibbon, jackal, goose, hornbills, ibis, then cormorants, egret, heron fishing eagle, ये सब मिलता है। सो, कौन-कौन से रिवर काजीरंगा से पास हुआ है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है। Which are the rivers which flows through Kaziranga.
Brahmaputra गया है, Mora Diphlu, Diphlu and Mora Dhansiri. These are the four rivers which passes through Kaziranga National Park. चार रिवर है, Brahmaputra, Mora Diphlu, Diphlu and Mora Dhansiri. Kaziranga से नियरेस्ट एयरपोर्ट आपका जोरहाट एयरपोर्ट पड़ेगा। नेशनल हाईवे 715 नया नंबर है, पुराना वाला एन एच थर्टी सेवन था जो पास होता है आपका काजीरंगा से। क्लियर? और ये काजीरंगा जो नेशनल पार्क है, it is the host of two third of the world's endangered Indian one horned rhinoceros और highest density of tiger Kaziranga National Park में है। क्लियर? क्लियर हो गया काजीरंगा नेशनल पार्क के बारे में। अभी हम लोग पढ़ेंगे मानस नेशनल पार्क। ये आप देख सकते हैं मानस नेशनल पार्क, ये है मानस नेशनल पार्क। इसका लोकेशन मेनली चिरांग और बाक्सा में ही है, which is actually BTC region, Bodoland Territorial Council में ही आता है चिरांग एंड बाक्सा। 500 स्क्वायर किलोमीटर इसका एरिया है। Wildlife Sanctuary घोषित किया गया था 1928 में। रिजर्व फॉरेस्ट 1973, प्रोजेक्ट टाइगर के अंदर 1973 में आया। नेशनल पार्क घोषित किया गया 1990, ठीक है। वर्ल्ड हेरिटेज साइट घोषित किया गया है 1985 में। यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज आपको याद रखनी है कि राइनोसर्स का जो ग्रोथ है, इसमें भी राइनोसर्स का ग्रोथ दिखाई दिया है। And it is also divided into three ranges, तीन रेंजेस इसमें भी है। Panbari western range, Bansbari which is central range, Bhuiyapara is in the eastern range. Okay, now what are the important wildlife जो मानस में मिलता है? हिस्पिड हेयर, डू रिमेंबर, अगर पूछा जाए pygmy hog and hispid hare कहां पर मिलता है? Manas National Park, endemic to Manas National Park, pygmy hog, ठीक है। Golden langur, elephant, Indian rhinoceros, but इसका population कम है। Wild buffaloes, wild boar, sambar deer, hog deer और विंग्ड स्पीसीज भी मिलता है। और it is specially famous for its population of wild water buffalo, बहुत ज़्यादा है। कौन सा नदी पास हुआ है? Manas river. It is actually tributary of Brahmaputra river. Nearest airport आपका गुवाहाटी एयरपोर्ट है और नियरेस्ट हाईवे अगर एन एच थर्टी वन है, which is old numbering only. Okay, तो मानस हमने पढ़ लिया। नेक्स्ट आप है आपका important national park which is Dibru Saikhowa, Dibru Saikhowa National Park. Okay, and it is also a biosphere reserve.
लोकेशन आपका डिब्रूगढ़ और तिनसुकिया डिस्ट्रिक्ट में है, डिब्रू साइखोवा 340 स्क्वायर किलोमीटर है। ओके, इसे फॉरेस्ट रिजर्व फॉरेस्ट घोषित किया गया है 1890 में। 1986 में इसका 650 स्क्वायर किलोमीटर डिक्लेयर किया गया था Wildlife Sanctuary, बट लेटर 1995 में इसे 340 स्क्वायर किलोमीटर डिक्लेयर किया गया Wildlife Sanctuary के हिसाब से। 1997 में इसे बायोस्फीयर रिजर्व घोषित किया गया और नेशनल पार्क घोषित किया गया 99 में। ठीक है, एक चीज आपको याद रखना है, लार्जेस्ट सेलिक स्वैम्प फॉरेस्ट ये यहीं पर पाया जाता है। ठीक है, एंड ये दुनिया का बोल सकते हैं या फिर Assam का ओनली फॉरेस्ट रिजर्व है जहां पर वाइल्ड हॉर्सेस मिलता है। वेरी इंपॉर्टेंट, एंडेमिक, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। Wild horses are endemic to which of the following national park? It is Dibru Saikhowa. ठीक है, वाइल्ड हॉर्सेस आपको पाया जाता है। वाइल्ड लाइफ में मंकीज के स्पीशीज मिलेंगे वेरियस टाइप के, एक्वाटिक बर्ड, स्नेक्स मिलेंगे, डियर मिलेगा, वाइल्ड पिग, टाइगर भी मिलेगा। एंड कौन से रिवर पास होता है? तीन रिवर पास होता है डिब्रू साइखोवा से, Brahmaputra, Lohit and Dibru. Nearest airport है अपना Dibrugarh, which is Monabari airport. Nearest highway is N H twenty seven, जो नया नंबर के हिसाब से, और पुराने नंबर के हिसाब से एन एच थर्टी सेवन। मोस्टली आपको याद रखना है कि it is the only reserve forest जहां पर फॉरेस्ट रिजर्व जहां पर वाइल्ड हॉर्सेस पाया जाता है, वाइल्ड हॉर्सेस, डिब्रू साइखोवा। ठीक है, Dibru Saikhowa national park. Clear. Next हम लोग पढ़ेंगे नामेरी नेशनल पार्क। ओके, ये आपको मिलेगा सोनितपुर में। ठीक है, 200 स्क्वायर किलोमीटर है एंड ये बाउंड्री शेयर करता है पक्के Wildlife Sanctuary. कहां पर है? अरुणाचल प्रदेश। क्लियर। इसे 1978 में रिजर्व फॉरेस्ट डिक्लेयर किया गया था, उसका चेंज किया गया है नामेरी फॉरेस्ट रिजर्व से नदुआर फॉरेस्ट रिजर्व 1978 में and set up as sanctuary in 1985। ठीक है, ऑफिशियली नेशनल पार्क घोषित किया गया 1998 में, प्रोजेक्ट टाइगर के अंदर आया 2001 में। एंड कौन से रिवर पास होता है? तीन, एक्चुअली दो रिवर पास होता है, जिया भोरली एंड बोर डिक्राई। नियरेस्ट आपका जो एयरपोर्ट है वो होगा Tezpur airport, it is Salonibari airport, और नियरेस्ट हाईवे एन एच फिफ्टीन। आपको याद रखना है कि नामेरी नेशनल पार्क से, ठीक है, नामेरी नेशनल पार्क से जो नदी पास होता है that is Jia Bhorli, it is actually flowing through the Nameri National Park and provides adventurous sports like rafting and angling for the tourists. Tourist के लिए एडवेंचरस स्पोर्ट्स देता है। कौन सा नदी? जिया भोरली, जो पास होता है आपका नामेरी नेशनल पार्क से।
ओके, अभी हम लोग पढ़ेंगे Orang national park. Orang national park, ठीक है, ये है आपका ओरांग नेशनल पार्क। इसका लोकेशन है Sonitpur and Darrang, which is the smallest national park in Assam, 78.81 square kilometre. इसे गेम रिजर्व डिक्लेयर किया गया था 1919 में, सेंचुरी 1985 में बना और उसका रीनेम किया गया राजीव गांधी Wildlife Sanctuary, ठीक है। एक massive agitation over its name create हुआ, उसके बाद उसका रीनेम किया गया Orang national park in 13 April 1999। It is the smallest national park of Assam. Important wildlife यहाँ पर मिलते हैं, क्या क्या देख लेते हैं। Great Indian one horn rhinoceros, elephant, leopard, sambar, barking deer, tiger, varieties of water birds मिलेंगे, ग्रीन पिजियन, फ्लोरिकन, टील, गीज सब मिलेगा। एंड रिवर्स, कौन कौन से रिवर ओरांग नेशनल पार्क से पास होते हैं? तीन रिवर है, धानसिरी, पांचनोई एंड Brahmaputra. नियरेस्ट एयरपोर्ट है आपका Tezpur water airport which is Salnibari, and nearest national highway which is N H fifty two which is old numbering, नए नंबर के हिसाब से N H fifty. Next Raimona national park which is entirely in in one district which is Kokrajhar, okay, जहां पर गोसाईगांव सब डिवीजन में है। 422 स्क्वायर किलोमीटर है इसका एरिया। इसे historical capital of Bijni state के नाम से जो था रायमोना, उसके नाम के तहत इसे रखा गया है रायमोना नेशनल पार्क, ठीक है। And it is actually part of Chirang Rupu elephant reserve का पार्ट है। It is famous for golden langur which is endemic to this region. यहां से क्वेश्चन बन सकता है, golden langur which is endemic to which of the following national park, आपको आंसर लगाना होगा रायमोना, ठीक है। अदर इंपॉर्टेंट वाइल्ड लाइफ क्या क्या मिलते हैं देख लेते हैं। प्राइमेट्स मिलते हैं, slow loris, Assamese macaque, rhesus macaque, capped langur, Chinese pangolin, dhole और एशियन वाइल्ड डॉग जिसे बोलते हैं ढोले, it is Asian wild dog, ये भी इंपॉर्टेंट है। कौन सा एशियन वाइल्ड डॉग किसमें, कौन सा नेशनल पार्क में पाया जाता है, या फिर ढोले नाम दिया जा सकता है, it is in Raimona. Himalayan black bear, crab eating mongoose, jungle cat, leopard, Asian golden cat, Bengal tiger, leopard, clouded leopard, Asian elephant, gaur, Himalayan serow, आपको पता होगा ये भी इंपॉर्टेंट है। हिमालयन सेरो कहां पर मिलता है?
It is actually, uh, deer and goat like structure, deer and goat का, uh, मिक्सचर होता है हिमालयन सेरो, ठीक है। ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है कि ये कौन से नेशनल पार्क में मिलता है Himalayan serow, it is in Raimona. Sambar, chital, hog deer, barking deer, crestless Himalayan porcupine and hispid hare. कौन से दो नदियां पास होती है? संकुश एंड मानस। एयरपोर्ट किनारे में कौन सा है? Rupsi airport which is in Dhubri actually. Nearest national highway N H twenty seven. Okay, Dehing Patkai, Dehing Patkai national park, okay, जो आपका है डिब्रूगढ़ एंड तिनसुकिया डिस्ट्रिक्ट में, 234.26 स्क्वायर किलोमीटर। इसे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी डिक्लेयर किया गया 2004 में, ठीक है। Dehing Patkai elephant reserve under project elephant के तहत आया। 2021 में इसे नेशनल पार्क घोषित किया गया, which is the seventh national park of Assam. उसके बाद Assam became the second state having the highest number of national park after Madhya Pradesh, जहां पर 12 है, Assam में अभी 7 है नेशनल पार्क के हिसाब से, ठीक है। कुछ इंपॉर्टेंट वाइल्ड लाइफ क्या-क्या पाए जाते हैं? Slow loris, Assamese macaque, stump tailed macaque, pig tailed macaque, rhesus macaque, capped langur, hoolock gibbon, white winged wood duck, very important. It is the, ये जो व्हाइट विंग्ड वुड डक है, it is state bird of Assam, state bird of Assam. In Assam it is Deoha, white winged wood duck, ठीक है। Slender billed vulture, greater adjutant stork, ठीक है, lesser adjutant stork, yellow ventured warbler, great hornbill, very important, broad billed warbler. और कौन से नदी पास होती है ढींग पटकाई से? It is Dhing river, Dhing. Dibrugarh airport nearest है, which is Monabari airport. National highway 215, which is the new numbering. Clear? Okay, next अभी हम लोग वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। ये देखिए आपका wildlife sanctuaries in Assam. Assam में करीब करीब 19 से 20 वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज है। ओके, एक एक करके हम लोग पढ़ते हैं, ईस्ट से वेस्ट की तरफ जाएंगे। क्लियर? पहला बे-, बेरजान बोरजान पदुमपुनी कहां पर है? तिनसुकिया। आपको सिर्फ वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज के नाम और उसके लोकेशन याद रखने हैं और कुछ नहीं। ढींग पटकाई ये तो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी से कट चुका है, अभी ये बन चुका है नेशनल पार्क, ठीक है।
Pani Dihing, it is in Sivasagar. Hollongapar Gibbon, Jorhat, very important, ये पूछा जाता है बहुत बार, इट इज का लोकेशन पूछा जाता है। नामबर डिग्रांग गोलाघाट, ईस्ट कार्बी आंगलोंग नामबर, मोरातलोंगरी, गरम पानी, ये सारे ही ईस्ट कार्बी आंगलोंग में है। चार Wildlife Sanctuaries है। These are the four wildlife sanctuaries in East Karbi Anglong. East Karbi Anglong, Nambor, Moratlongri and Garampani. ठीक है, यहाँ पर गरम पानी नाम इसलिए है, यहाँ पर हॉट वाटर स्प्रिंग अवेलेबल है। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर देखिए Bura Sapori, it is in Sonitpur, Sonai Rupai Sonitpur, these are the two. Nagaon में आपका है Lakwa Wildlife Sanctuary, Pobitora is in Morigaon, very very important, Pobitora Wildlife Sanctuary का लोकेशन पूछते हैं। Barnadi is in wildlife Udalguri, Chakrashila is in Dhubri, Deepor Beel is in Kamrup, it is one of the Ramsar site also. Assam में एक ही रामसर साइट है which is Deepor Beel, okay, and it is also a wildlife sanctuary. Amchang, it is in Kamrup, Barail is in Cachar and Karimganj. Okay, 19 number में आता है आपका Bordoibam Belmukh bird wildlife sanctuary, जो धेमाजी और लखीमपुर में प्रपोज्ड है, बनने वाले हैं। ओके, नॉर्थ कार्बी आंगलोंग ये भी प्रपोज्ड ही है। ओके, अभी यहाँ पे देख लेते हैं नामबर जो डोइग्रांग है ये आपका गोलाघाट में है, गरम पानी कार्बी आंगलोंग में है, famous for the hot water spring Garam Pani. Pobitora Wildlife Sanctuary very important, Morigaon, and it is, it has the highest, world's highest density of wild horn rhino, very very important. Which of the following, uh, which of the following wildlife sanctuary has the highest density of one horned rhinoceros? ये क्वेश्चन पूछ सकते हैं आपका, that is Pobitora Wildlife Sanctuary. Clear? Next, Barnadi Wildlife Sanctuary, it is in Udalguri and constituted specially for the protection and conservation of hispid hare and pygmy hog, very very important. The wildlife sanctuary which has been constituted for the protection of endangered hispid hare and pygmy hog, that is Barnadi Wildlife Sanctuary. Deepor Beel, only the Ramsar site, only Ramsar site in the state. Okay, Deepor Beel. Clear है? Okay, अभी हम लोग Assam के कुछ इंपॉर्टेंट सेंसस डेटा देखते हैं। ओके, आ, आपका इंपॉर्टेंट सेंसस डेटा में आता है, Assam सेंसस डेटा में इसका एरिया है कितना, 78,438.08 square kilometre, which is 16th in position in the, in India and 2.39% of the total territory of India. 16th number में आता है। Population के हिसाब से 2011 सेंसस के हिसाब से, 2011 सेंसस।
Three crore twelve lakh five thousand five seventy six, which is fifteenth in position, 2.58% of the total population of India. Density of population अगर देखें 398 person per square kilometer, very very important, ये पूछा जाता है what is the density of population in Assam, 398 person per square kilometer, okay. और पूरे इंडिया में 382 percent पर स्क्वायर किलोमीटर। अर्बन में 14% लोग अर्बन में रहते हैं, रूरल एरिया में मतलब गांव में 86% लोग रहते हैं। सेक्स रेशियो 958 है विच इज 49% लगभग, पूरे इंडिया में 943 है। एससी का परसेंटेज है आपका 6.85% और एसटी पॉपुलेशन है 12.41%। लिटरेसी रेट है आपका 72.19%, जिसमें मेल लिटरेसी रेट है seven, 77.85% और फीमेल है 66.27%। It is as per 2011 census. Clear है? ये सब पूछा जा सकता है आपका, वेरी इंपॉर्टेंट डेटा डायरेक्टली पूछ लेंगे। ओके, आप लोग यहां से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। क्लियर? नेक्स्ट, टोटल पॉपुलेशन 2001 और 11 के हिसाब से अगर हम देखें तो 17.07% का इंक्रीज है और सेक्स रेशियो में 2.46% का इंक्रीज है। लिटरेसी में 2001 और 2011 11 के हिसाब से अगर हम देखें तो 36.84% का इंक्रीज है। क्लियर? अभी हम थोड़ा पीपल और पॉपुलेशन के बारे में पढ़ लेते हैं। Assam का अर्ली सेटलमेंट ये माना जाता है कि first settlers in Assam they were the Austrics clan, they, they came to Assam via sea route. उसके बाद आए Mongolians via Patkai hill range, via Tibet, Nepal और भूटान से आए। और लास्टली जो Assam में आए they were the Aryans via north west route. ठीक है, सो ये तीन क्लैन के लोग Assam में पाए जाते हैं, Austrics, Mongolians and Aryans. Okay, Assam का population three crore twelve lakh five hundred five hundred seventy six as per 2011 census. और बेस्ड ऑन पॉपुलेशन सबसे ज्यादा लार्जेस्ट पॉपुलेशन है आपका नौगांव, उसके बाद है धुबरी, उसके बाद है सोनितपुर, उसके बाद कछार। तो पॉपुलेशन के हिसाब से सबसे ज्यादा है आपका नौगांव और सबसे कम है आपका डिमा हसाओ, याद रखिए डिमा हसाओ पॉपुलेशन के हिसाब से। ओके, और डेंसिटी के हिसाब से देखें तो सबसे ज्यादा है आपका Kamrup metro, that is 1331 persons per square kilometre.
उसके बाद धुबरी, उस, उसमें भी, अ, पर स्क्वायर किलोमीटर में 896 लोग रहते हैं। बोरपेटा में आपका 742 परसेंट रहते हैं। Dima Hasao is the less densely populated, uh, district in Assam, which is 44% per kilometer square. Okay, sex ratio के हिसाब से अगर देखें तो बाक्सा में हाईएस्ट सेक्स रेशियो है, which is 974 females per 1000 male. उसके बाद है आपका उदालगुड़ी, चिरांग, लखीमपुर एंड मोरीगांव। डिमा हसाओ में सबसे लोएस्ट सेक्स रेशियो है, which is 932 female per 1000 male. Okay, literacy rate में हाईएस्ट है आपका कामरूप मेट्रो, which is 88.71%, lowest है आपका धुबरी, which is 58.30 percentage. Clear? Religion के हिसाब से अगर देखें Assam में एज पर 2011 सेंसस, हिंदूज है 61.47%, मुस्लिम्स है आपका 34.22%, Christians is 3.7% and other minor religion में जैनिज्म भी आते हैं, बुद्धिज्म एंड सिखिज्म। लैंग्वेज के हिसाब से असामीज बोलने वाले लोग हैं 48.8%, बंगाली बोलने वाले लोग 20.05%, हिंदी बोलने वाले लोग 5.8%, बोडो 2.8%, नेपाली 2.8%, it is 2.1%। Okay, सो हम लोगों ने population तक पढ़ लिया है। ओके ओके, अभी हम लोग पढ़ेंगे important natural resources which are found in Assam. पहला मिनरल रिसोर्स के बारे में पढ़ते हैं, विच इज क्रूड ऑयल। ठीक है, पहली बार क्रूड ऑयल डिस्कवर किया गया था 1889 में डिगबॉय में। ठीक है, Digboi Assam, which is in upper Assam. Digboi refinery खोला गया था 1901 में, which is considered as the oldest refinery in India. Earlier it was owned and operated by Assam Oil Company Limited. ठीक है, और बाद में ऑयल इंडिया को दे दिया गया 1989 में, 81 में। Digboi refinery has been termed as the Gangotri of Indian hydrocarbon sector. Very very important, ये लाइन उठा के दे सकता है question. Which is known as the Gangotri of Indian hydrocarbon sector? It is Digboi. Other important oil fields, Naharkatia जिसे डिस्कवर किया गया आपका 1953, Moran 56, Rudrasagar it is in which is actually oil was struck at Rudrasagar field by ONGC 1960, and Lakwa is in 1965.
Okay, these are the oil fields. Important refineries में देखिए तो डिगबॉय 1901 उनका कैपेसिटी है 3 लाख टन्स। नुनमाटी रिफाइनरी जो एक्चुअली गुवाहाटी रिफाइनरी भी बोलते हैं उसे, 1962 1 मिलियन टन का इसका कैपेसिटी है। Bongaigaon refinery 1979 what is 1.35 million tons. Numaligarh refinery ये 1999 near Golaghat, it is actual Golaghat district में ही आता है नुमालीगढ़, ठीक है। So these are the 4 refineries in Assam, चार, डिगबॉय, नुनमाटी, बोंगाईगांव एंड नुमालीगढ़, ठीक है। नेक्स्ट, नेचुरल गैस, Assam में नेचुरल गैस भी पाया जाता है जो एक्चुअली अपर Brahmaputra वैली में, ठीक है। स्पेशली कहा almost all the petroleum producing areas, यहाँ पर आपका नेचुरल गैस पाया जाता है। Naharkatia, Moran, Lakwa, Rudrasagar contain associated natural gas, ठीक है। Important industries built on the basis of natural gas क्या क्या है? नामरूप फर्टिलाइजर फैक्ट्री जो डिब्रूगढ़ डिस्ट्रिक्ट में आता है, Namrup thermal power project, Assam gas company, Bongaigaon refinery, ठीक है। सो नेचुरल गैस कहाँ कहाँ पाया जाता है, ये जगह का नाम आपको याद रखना है, ठीक है। और उसके बेस के ऊपर कौन सा फर्टिलाइजर क्या फैक्ट्री क्रिएट हुआ है, that one you need to remember. Clear है? Next, coal, very very important. पहली बार कोल माइनिंग किया गया था 1865 में, जो कहां पर? Makum coal field, Tinsukia. Okay, under the initiative of H B Medicate. Coal fields of Assam अगर देखें तो पहला तिनसुकिया डिस्ट्रिक्ट में आता है Makum coal field, Saraipong Tarajan coal deposit. Tinsukia district में दो कोल फील्ड आते हैं। डिब्रूगढ़ शिवसागर में आता है दिल्ली जेवपरी कोल फील्ड, कार्बी आंगलोंग में आता है आपका सिल्वट्टा, सिल्वेटा एंड कोलियाजान, ठीक है। एनसी हिल्स में आता है आपका गरम पानी। देन आपके पास है, अ, खोटा अर्दा कोल डिपॉजिट, क्लियर। नेक्स्ट है आपका Dithor coal deposit, clear, NC hills में। कोल माइंस नेशनलाइजेशन एक्ट 1973 के हिसाब से जो north eastern coal field limited है of the Coal India Limited has been operating कहां पर है? Makum Dilli Jeopuri coal field, okay, with 9 mining leases spread over 62 square kilometre. क्या क्या माइनिंग लीज कहां पर माइनिंग कर सकते हैं? कोल इंडिया लिमिटेड देख लीजिए, Bargolai, Lekhapani, Tirap coal grant, Namdang coal grant, उसके बाद आता है Dilli Jeopuri, Bemulapuri, Koliajan mining lease, Silveta. Silveta is in Karbi Anglong. Okay, so these were the coal fields.
ठीक है, अभी हम लोग देखते हैं लाइमस्टोन। लाइमस्टोन क्या है? जिससे आपका सीमेंट वगैरह बनता है। Meghalaya is famous for limestone. Assam में भी लाइमस्टोन पाया जाता है, मेनली आपका कार्बी आंगलोंग में, कहाँ पर? दिलाई पर्वत, सिलवेटा एंड कोलियाजान। क्लियर। नेक्स्ट है आपका एनसी हिल्स में उमरांगशु, जुई पहाड़, न्यू उमरांगशु, जुई पहाड़ एंड उमरांगशु। बोकाजान में एक सीमेंट फैक्ट्री है, it is actually based on the limestone reserve of Kaliajan. Assam has only one large cement factory which is Bokajan, Karbi Anglong में। ये फैक्ट्री 1977 में स्टार्ट हुआ है। क्लियर। कुछ इंपॉर्टेंट क्ले है जिसके बेस, बेसिस में Assam में टेराकोटा इंडस्ट्री बड़ा ही फेम-, फेमस है। तो ये क्या-क्या क्ले Assam में पाए जाते हैं वो देख लेते हैं। पहला पॉटरी क्ले, जिसे कुमार मट्टी बोलते हैं, पॉटर जिससे लेकर इंपॉर्टेंट यूटेंसिल्स वगैरह या फिर इंपॉर्टेंट चीज़ें बनाते हैं, पूरे Assam में पाया जाता है, which is used for potteries. इसमें आता है आपका फायर क्ले, लीडू में पाया जाता है and Namdang areas with coal seams. Deposits also found in Silbatta and Kaliajan. ये कहाँ पर है आपका? कार्बी आंगलोंग डिस्ट्रिक्ट में है। चाइना क्ले जिसे काउलिन भी बोलते हैं, ठीक है, इसका प्योरिटी बहुत अच्छा है and used in ceramic industry. ये कहाँ कहाँ पाया जाता है? Deopani, Silbatta and Silajan, actually all Karbi Anglong district में है। Lithomarge which is known as white clay, ये कहाँ पाया जाता है? Silonijan which is Karbi Anglong. Okay, fuller's earth, ये वॉशरमैन यूज करते हैं फॉर क्लीनिंग क्लॉथ्स। ये पाया जाता है सुबन, Subankatha which is in Kamrup district. It can actually bleach vegetable well but not suitable for the petroleum refining. Drilling clay आपको पाया जाता है, एक्सट्रीमली फाइन कंसिस्टेंसी में मिलता है and forms an emulsion when mixed with water. Found in Mathurapur, Sivasagar district. Okay, next sillimanite deposit, ये कहाँ पाया जाता है देखते हैं। The wonder rock, sillimanite is wonder rock, it can be used without processing, processing के बिना भी यूज कर सकते हैं। ये कार्बी आंगलोंग में पाया जाता है। Feldspar chiefly used in manufacture of glass manufacture, pottery, ceramic glaze, enamel, various enamels etcetera में पाया जाता है। और कहाँ पर? प-, Hahim, Kamrup district and Rangsali, Karbi Anglong. Okay, फ्लेटस्पार आपका पंचरत्न ग्वालपारा डिस्ट्रिक्ट में भी मिलता है फ्लेटस्पार। नेक्स्ट है गोल्ड। Assam के नदियां में गोल्ड भी मिलता है। Gold occurs in many rivers of Assam, जैसे सुबनसिरी, डिकरांग, सीसी, ढींग, दिबोंग, नोआडिहिंग। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, which are the following rivers where gold occurs as alluvial deposits. ठीक है, ये कुछ नदियां हैं जहां पर गोल्ड पाए जाते हैं, सुबनसिरी, डिकरांग, सीसी, ढींग, Dibang and Noadihing. Besides these rivers, placer gold is also rep-, uh, represented from all other the tributaries of Brahmaputra river, Upper Assam. Maximum जगह से गोल्ड आपको मिलता है। आयरन ओर, जहां जिससे आयरन बनता है, धुबड़ी में मिलता है। चंद्रडिंगा ऑकर्स है चंद्रडिंगा Dhubri. It is very famous story in relation to the, um, अब बोल सकते हो पूजा, है कि नहीं, प्रेयर्स ऑफ देवी मनसा। एक कहानी है बेहुला लखिंदर, ठीक है, ये जगह जो है चंद्रडिंगा यही से रिलेटेड है। क्लियर। नेक्स्ट है आपका लैन गोपाड़ा जो ग्वालपाड़ा में है, एंड कुमरी ये भी ग्वालपाड़ा में है। आयरन ओर इस जगह पे मिलता है। क्वार्ट्ज हाहिम का कामरूप में मिलेगा, सिल्वेट्टा एंड रंगसली कार्बी आंगलोंग में मिलेगा। तो ज़्यादातर आपका जो minerals है कार्बी आंगलोंग में मैक्सिमम मिलता है और आपका डिमा हसाओ में मिलेगा, ठीक है। और ज़्यादातर आपका gas and coal deposit Upper Assam में मिलता है। माइका, माइका कहाँ कहाँ मिलेगा? दो तरीके का माइका Assam में मिला, मिलता है। एक तो है मस्कोवाइट जो Bordur reserve forest Kamrup district and Dhalmura hills Goalpara district. Lithium जिसे लेपिडोलाइट बोलते हैं, चक्रशिला हिल। ओके, एग्रीकल्चर के बारे में अभी पढ़ेंगे, important agriculture of Assam. 63% of the Assam का जो वर्कफोर्स है वो एग्रीकल्चर में और उसके एलाइड एक्टिविटीज में एंगेज्ड है। ओके, Assam का जो स्टेट का gross cropped area of about 40.60 lakh hectares, which is more than 79% accounting for food grains crops.
ठीक है। Principal food crop of Assam अगर देखें तो राइस है, और कुछ कैश क्रॉप्स इंपॉर्टेंट है, jute, tea, cotton, sugar cane. Okay, Assam primarily एक एग्रेरियन स्टेट है जहां पर 85% लोग गांव में रहते हैं, 14% एक्चुअली 86%, 14% लोग शहरों में रहते हैं, 70% लोग एग्रीकल्चर से एंगेज्ड हैं और एग्रीकल्चर Assam का स्टेट जीडीपी का 70% कंट्रीब्यूट करता है। ओके, ये है इंपॉर्टेंट एग्रीकल्चरल एरिया, कहाँ कहाँ क्या पाया जाता है देख सकते हैं आप। Brahmaputra वैली में आपका राइस बहुत अच्छे से होता है, Barak वैली रीजन में भी राइस होता है आपका। ओके, तो मेन क्रॉप्स ऑफ Assam में आ गया आपका राइस, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट फूड क्रॉप है, it is cultivated throughout the state. दो मेजर सीजन है, साली राइस जो समर सीजन में, अ, प्लांट किया जाता है, आहू एंड बाओ राइस जो आपका विंटर सीजन में किया जाता है, एंड एक नया राइस भी है which is a Bodo rice which is actually a recent addition. Wheat, wheat भी ग्रो किया जाता है, ऑल डिस्ट्रिक्ट्स ऐसे रबी क्रॉप जो नवंबर से मार्च महीने तक इसे साव किया जाता है। मेजर डिस्ट्रिक्ट जहां पर वीट ग्रो किया जाता है, इसमें आगे आपका Namrup, this not Namrup, it is Kamrup, Nalbari, Barpeta and Dhubri. Maize, maize कहाँ कहाँ कल्टीवेशन किया जाता है, कल्टीवेटेड फॉर पर्सनल कंजम्पशन, ठीक है, नॉट कमर्शियली मेज। जैसे कि कार्बी आंगलोंग डिस्ट्रिक्ट और डिमा हसाओ में मेज बहुत कल्टीवेट किया जाता है। पल्सेस में it is the second most staple food after rice, as a rabi crop इसे ग्रो किया जाता है। आप लोग को अच्छे से याद होना चाहिए कि रबी क्रॉप कौन सा है और खरीफ क्रॉप कौन सा है। नवंबर से मार्च महीने तक रबी क्रॉप्स और उसके बाद वाला होता है आपका खरीफ क्रॉप्स। कैश क्रॉप्स में अगर देखें, वेट वेट, पल्सेस हमने देख लिया। ऑयल सीड में इंपॉर्टेंट वेराइटीज है जैसे mustard, sesame, castor and groundnut. Soybean production concentrated कहाँ कहाँ ज़्यादा है, Karbi Anglong, Morigaon and Barpeta. Potato Assam में is the highest potato producer north east में। कैश क्रॉप में Assam में है आपका जूट, सुइटेबल जैसे कंडीशन आपका Brahmaputra में भी है और Barak वैली में भी है, इसीलिए, uh, the agroclimatic condition is quite sufficient and it is actually promoting the cultivation of jutes. इसीलिए 81% ऑफ द जूट जो पूरे एंटायर नॉर्थ ईस्ट में है वो अकेला Assam ही प्रोड्यूस करता है, which is actually rank second after West Bengal in terms of jute cultivation. Okay, cotton, second largest cotton producer in the north east, mainly Karbi Anglong और नॉर्थ एनसी हिल्स में ग्रो होता है। शुगर केन आपका गोलाघाट, जोरहाट, शिवसागर, नौगांव, कामरूप, नलबारी, बोरपेटा में होता है। दो इंपॉर्टेंट शुगर मिल है, एक तो, अ, बारू Borua Bamun Gaon which is in Golaghat and Kampur it is in Nagaon, sugar mill है। रबर प्रोडक्शन, ये प्लांटेशन शुरू हो गया था आपका 1960 से 70 के बीच में। 15 से 20 प्लांटेशन अभी है Assam में, which is the second largest, largest rubber producer in Northeast after Tripura. 60,000 hectares में रबर प्लांटेशन है। कॉफ़ी अगर देखें तो second largest producer in North East Nagaland के बाद Assam ही है। Major coffee gardens in Assam अगर देखें तो कार्बी आंगलोंग में है और डिमा हसाओ में है। डिमा हसाओ का भी एक जगह है which is Ganjang, famous for coffee, ठीक है। Tea, Assam is actually the largest producer of tea in India. Around 17% of the state workers are engaged in tea industries. Tea industries के बारे में हम लोग अच्छे से डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। आपको ये पता होना चाहिए पूरा इंडिया का 51% जो टी है वो Assam ही प्रोड्यूस करता है। पूरे ग्लोबल का 10%, ग्लोबल मतलब पूरे वर्ल्ड का 10% टी Assam में प्रोड्यूस होता है। ओके, टोबैको स्मॉल क्वांटिटीज में लोग अपने डोमेस्टिक यूज के लिए प्रोड्यूस करते हैं। एडिशनल एग्रीकल्चरल हाईलाइट्स अगर देखें तो कॉफी कल्टीवेशन स्टार्ट हुआ था 1853 कछार डिस्ट्रिक्ट में, जो सेवनटीन, 1970 में गारो हिल्स में एक्सपांड हुआ। Regional coffee research station establish किया गया Diphu which is in Karbi Anglong, and arabica coffee एक इंटरक्रॉप्ड पाइनएप्पल और पीपर और जैकफ्रूट के साथ अरेबिका कॉफी का भी प्लांटेशन कॉमन है, अस-, कछार डिस्ट्रिक्ट ऑफ Assam में होता है। पाइनएप्पल के लिए कछार डिस्ट्रिक्ट का एक जगह है लखीपुर, वेरी फेमस। यहाँ से एक्चुअली न्यूजीलैंड तक पाइनएप्पल को एक्सपोर्ट किया जाता है। रबर प्लांटेशन सेकेंड लार्जेस्ट है आफ्टर त्रिपुरा, ठीक है। Automotive tyre manufacture association ATMA plan किया है कि 1100 करोड़ रुपए इन्वेस्ट करेंगे ताकि, अ, नॉर्थ ईस्ट इंडिया में 2 लाख हेक्टर्स 5 साल में रबर प्लांटेशन को बढ़ावा मिले। बनाना कल्टीवेशन अगर हम देखें तो indigenous varieties are crucial for biodiversity and breeding. Notable varieties में आपका मिलेगा आपका झाजी, बार झाजी, मालभोग, अ, सेनीचाप्पा, कानीबासी एंड सबकल। टी इंडस्ट्री देखते हैं, very very important in Assam.
Assam का जो टी पहली बार डिस्कवर किया था रॉबर्ट ब्रूस ने नाइनटीन, 1823 में, और उस टाइम पे लोग उसे लोकली ड्रिंक के तरह यूज़ करते थे। उसका लोकली जो नाम था विच इज फेनाप। इससे एमसीक्यू बन सकता है। The locally known drink which was discovered by Robert Bruce in 1823, the name of the drink was that is Fenap. Okay, 1834 उस जमाने के जो गवर्नर थे उन्होंने एग्जामाइन किया कि कमर्शियली कल्टीवेशन हो सकता है। 1839 में कंपनी जिसका नाम था Assam कंपनी फॉर्म किया गया। उसने एक्सपेरिमेंटल होल्डिंग लिया ईस्ट इंडिया कंपनी से ताकि वो टी गार्डन एस्टैब्लिश कर पाए Assam. नाजीरा तब हेडक्वार्टर था और जब तक कैपिटल शिफ्ट, अ, शिफ्टेड टू कलकत्ता इन 1965। 1839 में एक private British entrepreneur tea garden start किया चाबुआ डिब्रूगढ़ में। 1840 में एक group of British planters Assam company और नाजीरा में खोलते हैं कमर्शियल प्लांटेशन ऑफ टी के लिए। 1859 में जोरहाट में टी कंपनी खोला गया। Assam पूरे इंडिया का सबसे ज़्यादा लार्जेस्ट क्वांटिटी प्रोड्यूस करता है, which is actually more than 50%, मैंने 51% ही कहा, which is actually 1/6 of the tea produced in the world. ठीक है, 1911 में टोकलाई टी रिसर्च सेंटर जोरहाट में खोला गया। ठीक है, टोकलाई टी रिसर्च सेंटर में एक इंपॉर्टेंट मेथड यूज किया जाता है which is known as bolometric method. ठीक है, या बेलोमेट्रिक मेथड भी बोलते हैं इसे, for choosing of the fine leaves over the coarse leaves. ठीक है, तो Tocklai tea research centre is in Jorhat and यहाँ पर एक important, um, in order to find the fine leaves of tea एक इंपॉर्टेंट मेथड यूज किया जाता है विच इज बॉलमेट्रिक मेथड। और 1970 में पहली बार टी ऑक्शन सेंटर खोला गया गुवाहाटी में। ठीक है, और ये वर्ल्ड का पहला लार्जेस्ट सीटीसी टी ऑक्शन सेंटर है। ये सीटीसी का मीनिंग पूछा जाता है, APSC प्रीलिम्स में भी आया है। सीटीसी का मतलब होता है क्रश, टीयर एंड कर्ल, याद रखिएगा, crush, tear and curl. Okay, 17% of the Assam का वर्कफोर्स है वो टी इंडस्ट्री में ही एंगेज्ड है। ओके, द गवर्नमेंट उससे जियोग्राफिकल इंडिकेशन टैग मिला है for the tea produced in the state, और as a result Assam tea को कहा जाता है Assam orthodox tea after getting the GI tag. Clear?
ओके, अभी हम लोग Assam के ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन के बारे में पढ़ेंगे। रोड्स में देखें तो रोड नेटवर्क 58,202 किलोमीटर है, नेशनल हाईवे 3,900 किलोमीटर, स्टेट हाईवे 2530, मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड से 4379, अर्बन रोड से 1615 और रूरल रोड से 37,030, जो नॉन पीडब्ल्यूडी रोड्स भी है। ठीक है, सो रोड्स पढ़ रहे हैं तो पहले थोड़ा रिवर सिस्टम पढ़ते हैं। First will talk about the most important river of Assam, that is Brahmaputra river. ठीक है, देखिए Brahmaputra रिवर तिब्बत में, तिब्बत, ठीक है, इट इज अभी क्या है, ये चाइना ऑक्यूपाइड है, चाइना का अपना ही 1960 में एक्चुअली चाइना ने इसको ऑक्यूपाई कर लिया। ओके, तो कहाँ से शुरू हुआ था, होता है Brahmaputra रिवर, वहाँ से एक ग्लेशियर है जिसका नाम है चेमायांगदंग। चेमायांगदंग ग्लेशियर से शुरू होता है, होते होते ये फ्लो करता है टिबेटन रीजन में। टिबेटन रीजन में Brahmaputra का नाम होता है आपका यरलंग संगपो। क्लियर। फिर एक हिल आता है नामचा बरुआ, ठीक है, यहां पर Brahmaputra पूरा यू टर्न लेता है ऐसे, ओके, और यू टर्न लेके वो एंटर करता है कहां पर, अरुणाचल प्रदेश में पहली बार। जब अरुणाचल में एंटर करता है Brahmaputra, तब अरुणाचल में इसका नाम है सियांग या फिर डिहांग, ठीक है। फिर वो Assam में एंटर करते ही इसका नाम हो जाता है Brahmaputra। Then it enters to Bangladesh, तब उसका नाम होता है Jamuna. And when it meets with Ganga, तब उसका नाम होता है Padma. And after it connects with Surma, ठीक है, तब उसका नाम होता है मेघना। और बाद में जाके वो डिस्चार्ज करता है बे ऑफ बंगाल में। तो कितना नाम हमको मिला है, मेघना, पद्मा, जमुना, Brahmaputra, सियांग एंड डिहांग, यारलंग संगपो। ये नाम बड़ा ही इंपॉर्टेंट है और कौन सा जगह में क्या नाम है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। बांग्लादेश में Brahmaputra का तीन नाम है, जमुना, पद्मा, मेघना। Assam में है Brahmaputra, अरुणाचल में है सियांग या फिर डिहांग, तिब्बत में या फिर चाइना में इसका नाम है यारलंग संगपो, ठीक है ना। अभी हम लोग इसके कुछ ट्रिब्यूटरीज के बारे में देखेंगे। ओके, जैसे ही अरुणाचल में एंटर होता है, ये नामचा बरुआ में यू टर्न लेता है, क्लियर, यारलंग संगपो होते हुए जैसे ही एंटर हुआ, तब उसका नाम होता है सियांग या फिर डिहांग। ओके, फिर उसका साउथ बैंक में दो ट्रिब्यूटरी आके उसको जुड़ती है, एक तो हो गया लोहित, लोहित, ठीक है, और एक है आपका डिबांग। फिर साउथ बैंक में ट्रिब्यूटरी बुरी डिहिंग, धनसिरी, कपिली, और नॉर्थ बैंक में देखें तो सुबनसिरी, कामेंग, मानस, शनकुश, रायडाक, जलढाका, तीस्ता। क्लियर? इसका डिटेल में यहाँ पर है ट्रिब्यूटरीज, जैसे नॉर्थ बैंक ट्रिब्यूटरीज में देख लेते हैं, सुबनसिरी, रोंगानदी, डिक्रॉन्ग, बुरोई, बोरगोंग, जियाभोरली, धनसिरी नॉर्थ, धनसिरी नॉर्थ में भी है और साउथ में भी है, पुठीमारी, मानस, बेकी, आई, संकोश, ये सब मेजर ट्रिब्यूटरीज है नॉर्थ बैंक ट्रिब्यूटरीज, ठीक है। साउथ बैंक में आया आपका नोआडिहिंग, बुरीडिहिंग, दिशांग, दिखो, भोगदोई, धनसिरी साउथ, कपिली, कुलसी, कृष्णाई, धोदनोई एंड जिंजीरान, ठीक है। These are the south bank tributaries of Brahmaputra river. Clear? अभी हम देखते हैं important bridges over the river Brahmaputra के ऊपर कुछ इंपॉर्टेंट ब्रिजेस हैं। एकदम नॉर्थ से हम लोग ईस्ट से वेस्ट एक्सटेंशन देखेंगे, ईस्ट से वेस्ट में, एकदम ईस्ट में Brahmaputra रिवर के ऊपर जो ब्रिज है, एक्चुअली ये Brahmaputra के ऊपर नहीं है, ये लोहित रिवर के ऊपर है, लोहित के ऊपर है, ठीक है। ये है भूपेन हजारिका ब्रिज। उसके बाद आता है आपका बोगीबिल जो Brahmaputra के ऊपर ही है, कोलिया भूमारा Brahmaputra के ऊपर है, शोराईघाट, न्यू शोराईघाट एंड नरनारायण सेतु, ठीक है। याद कर लीजिए, ये अगर आपको चाहिए तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, लेके आप देख सकते हैं। भूपेन हजारिका, बोगीबिल, कोलिया भूमोरा, शोराईघाट, न्यू शोराईघाट, नरनारायण, छह bridges, six bridges are there. इसको डिटेल में पढ़ते हैं। पहला शोराईघाट ब्रिज, ये रेल काम रोड ब्रिज है, याद रखिए, ये कामरूप में है। इसका लोकेशन 1963 में खोला गया था, विच इज 1.29 किलोमीटर लॉन्ग। इसका बनाया था हिंदुस्तान कॉरपोरेशन कंस्ट्रक्शन कंपनी ने में, 10.6 करोड़ का खर्चा गया था उस टाइम में 1963 में। ये रेल काम रोड ब्रिज है, ठीक है। इसका ऊपर से आपका रोड है, नीचे से रेल है, ओके।
नेक्स्ट है आपका कोलिया भूमरा ब्रिज, इसके बारे में पढ़ते हैं। इसका लोकेशन किधर है? Kaliabor, it is in Tezpur. ये लोकेशन तेजपुर टू कोलियाबोर। ओके, 1987 में खोला गया, हिंदुस्तान कंस्ट्रक्शन कंपनी ने बनाया, 80 करोड़। इसका लेंथ है 3.015 किलोमीटर। ओके, नरनारायण सेतु, ये रेल काम रोड ब्रिज है, डू रिमेंबर। ये जोगी गुफा बोंगाईगांव में है, 1998 में खोला गया, 2.3 किलोमीटर। ओके, किसने बनाया? Braithwaite Burn and Jessop construction company ने। ठीक है, नेक्स्ट न्यू सरायघाट ब्रिज, ये सिर्फ रोड ब्रिज है, डू रिमेंबर, ये रेल काम रोड ब्रिज नहीं है। Saraighat is rail cum road, but new Saraighat is just a road bridge. ठीक है, लोकेशन देखिए कामरूप में ही है, 2017 में खोला गया, 1.5 किलोमीटर का लेंथ है, गैमन इंडिया लिमिटेड ने बनाया इसको। नेक्स्ट बोगीबिल ब्रिज, लोकेशन धेमाजी को डिब्रूगढ़ से कनेक्ट करता है, 2018 में खोला गया, ये 4.32 किलोमीटर लेंथ है इसका, longest rail cum road bridge in India. ठीक है, Bogibeel bridge, Dhemaji, disconnecting Dhemaji and Dibrugarh, and Asia का second longest rail cum road bridge है, fifth longest bridge in India. ठीक है, बोगीबिल हिंदुस्तान कंस्ट्रक्शन कंपनी ने बनाया। नेक्स्ट आपको याद रखना है भूपेन हजारिका सेतु, ये इसे ढोला सोदिया ब्रिज भी बोलते हैं, लोहित नदी के ऊपर है। It is a road bridge, not rail cum road. Dhola to Sadiya, Sadiya Tinsukia में है, Dhola is in Arunachal. It is का लेंथ 9.15 किलोमीटर और नवयुग इंजीनियरिंग कंपनी ने इसको बनाया। तो लॉन्गेस्ट रिवर ब्रिज अगर कहा जाए भारत में तो यही है, 9.15 kilometre. Okay, but longest sea bridge अगर पूछा जाए इस बार आने का चांसेस है, सी ब्रिज वो होगा आपका अटल सेतु, कनेक्टिंग मुंबई टू नवी मुंबई। ये करंट अफेयर्स का है, मैंने बता दिया आपको। Assam Government ने यह प्रपोज किया कि Brahmaputra रिवर के ऊपर और एक ब्रिज बनाएंगे जो कनेक्ट करेगा पलाशबारी को सुआलकुची से। ठीक है, गुवाहाटी मेट्रोपॉलिटन एरिया, ये एक प्रपोज्ड ब्रिज है। दूसरा प्रपोज्ड ब्रिज है आपका बुढ़ागांव टू कुपाटी ब्रिज, ठीक है, जो 7.63 किलोमीटर लॉन्ग होने वाला है, प्रपोज्ड है ये। ये कंक्रीट रूट ब्रिज बनेगा नेशनल हाईवे 715 ए के ऊपर Brahmaputra रिवर में। ये कोपाटी दौरंग डिस्ट्रिक्ट में है Northern bank with the Buragaon Morigaon, तो दोरोंग और मोरीगांव डिस्ट्रिक्ट को कनेक्ट करने वाला है बुरागांव कोपाटी ब्रिज। ये प्रपोज्ड है, अभी तक बना नहीं है। सो दो ब्रिज और बनने का चांसेस है। नेक्स्ट पढ़ते हैं Barak valley which is Barak river. Barak river actually ये देख ले, देख सकते हैं, Barak रिवर भी शुरू होता है आपका मणिपुर हिल से, ठीक है, और फिर वो लखीमपुर Assam में एंटर करता है, क्लियर। और फिर ऐसे एंटर करते करते इंपॉर्टेंट लखीमपुर से एंटर होते होते इंपॉर्टेंट जो भी शहर है जैसे सिलचर मिल गया, उसके बाद आपका बदरपुर, ठीक है, बदरपुर, और बाद में भांगा, भांगा में जाके जो करीमगंज डिस्ट्रिक्ट में आता है, यहाँ पर ये स्प्लिट हो जाता है, दो रिवर में स्प्लिट हो गया, एक तो चला गया यहाँ पर सुरमा और एक बन गया कुशियारा जो बांग्लादेश में है, ठीक है। और वही सुरमा जब, आ, आपका, आ, पद्मा के साथ ज्वाइन होता है तब इसका नाम हो जाता है मेघना, क्लियर। Barak राइजेस मणिपुर हिल, फिर लखीमपुर Assam को एंटर करता है, और ये जो river, uh, enters Bangladesh as Surma and Kushiyara, ठीक है। Later the river is also called मेघना, ठीक है, when it combine the flow with Ganga and Brahmaputra. Principal tributaries of Barak river देखें तो जीरी, धलेश्वरी, सिंगला, लोंगाई, सोनाई, काठाकाल, रुकनी, ठीक है, चीरी, ओके। ये ड्रेन होता है इंडिया, बांग्लादेश और बर्मा। इसका ड्रेनेज एरिया इंडिया में 41,723 स्क्वायर किलोमीटर है drainage area, which is 1.38% of the total geographical area of the country, ठीक है। इसका अगर बाउंड्री देखें तो नॉर्थ में है Barail range separating it from the Brahmaputra sub basin, east में है लुसाई hills which is आपका, अ, Mizoram, and south and west में है आपका बांग्लादेश, ठीक है। Barak रिवर के ऊपर अगर ब्रिजेस देखें तो पहला तो सदरघाट ब्रिज जो सिलचर में है, क्रॉस करता है Barak रिवर को, वो जो कनेक्ट करता है कुंभीग्राम एयरपोर्ट तक। ओल्ड सदरघाट ब्रिज ये भी वही है जिससे फिर से खोला गया आपका 2024 में, पहले बंद कर दिया गया था। और एक नया ब्रिज टू बी कंस्ट्रक्टेड है Barak के ऊपर जो लखीमपुर से सोनाई को कनेक्ट करेगा, दोनों ही कछार डिस्ट्रिक्ट का ही आपका एरिया है। Sonai is town area, in Cachar. Clear? ये प्रपोज्ड है कि 22 तारीख, 22 अगस्त 2024 में एक आरसीसी ब्रिज जो शिलघाट लखीमपुर कछार में होने वाला है, जो कनेक्ट करेगा Lakhipur to Sonai, Lakhipur to Sonai in Cachar Assam. ठीक है, जो हमारे, अ, चीफ मिनिस्टर है वो आके इसे इनॉग्रेट करेंगे। अभी हम थोड़ा रेलवेज के बारे में पढ़ते हैं। Assam का जो टोटल लेंथ है रेलवे रूट अगर देखें, ठीक है, ओके, रेलवेज Assam में जो at the end of 2016-17 which is 2440.39 kilometre जो ब्रॉडगेज है, 2016 तक Assam shares only 3.7% of the total railway length of the country. Airport अगर देखें तो कहाँ कहाँ है? डिब्रूगढ़ में है Chabua air force station, Monabari which is Dibrugarh airport, Jorhat airport इसे रौरिया भी बोलते हैं, लोकप्रिय गोपीनाथ बोरदोलोई इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो बोरझार गुवाहाटी में है, North Lakhimpur airport which is in Lilabari, Rupshi India airport which is in Dhubri, Silchar airport कहाँ पर है? Kumbhigram, Sukrating airport it is in Tinsukia and Tezpur airport Salnabari. ठीक है, अभी हम लोग थोड़ा इनलैंड वाटर ट्रांसपोर्ट देखते हैं, ध्यान से देखिए। नेशनल वाटर वे 1 है जो हल्दी कनेक्ट करता है हल्दिया, ठीक है, आपका यूपी वाराणसी, एक्चुअली वाराणसी गंगा रिवर के ऊपर वाराणसी टू हल्दिया, इसे नेशनल वाटर वे 1 कहते हैं ऑन रिवर गंगा। एक्चुअली गंगा बाद में जब गंगा स्प्लिट होता है यहाँ पर आके, ठीक है, ये जो वेस्ट बंगाल में रिवर जाता है इसका नाम है आपका हुगली, और एक पार्ट जब गंगा का ही चला जाता है बांग्लादेश में इसका नाम हो जाता है पद्मा। हुगली रिवर के ऊपर है आपका नेशनल वाटरवे 1, ठीक है, और फिर नेशनल वाटरवे 1 से होते हुए यहाँ से नेशनल वाटरवे 97 कहा गया, उस वो कनेक्ट करता है आपका आईबीपी रोड, याद रखिए इंडो बांग्लादेश प्रोटोकॉल रोड, जो कनेक्ट करेगा करीमगंज तक। करीमगंज में है कछार और करीमगंज में है नेशनल वाटरवे 16, जो लखीमपुर से, Lakhimpur not Lakhimpur, it is Lakhipur, Lakhipur जो कछार में है, लखीपुर कछार से भांगा, ठीक है, लखीमपुर कछार से भांगा, ये है आपका नेशनल वाटरवे 16, ठीक है। और यहाँ पर दिखाया जा रहा है नेशनल वाटरवे 2 जो धुबरी से है आपका सोदिया तक, ठीक है, यही है। Brahmaputra has 891 navigable length of waterways जो सोदिया से धुबरी तक जाता है। Barak के पास भी 94 kilometre length of navigable waterways है Barak रिवर में। सोदिया टू धुबरी इसे सेकेंड नेशनल वाटरवे कहा जाता है। और Barak river नेशनल वाटरवे 16 है जो 121 किलोमीटर है। Assam inland water transport establish हुआ था 1958 में। द इनलैंड वाटर ट्रीटी के हिसाब से ट्रांसपोर्ट Assam के पास 3 डिवीजन है जो गुवाहाटी, डिब्रूगढ़ और सिलचर में है। ओके, सो Assam में हमने देख लिया नेशनल वाटरवे कौन सा है, 2 है, नेशनल वाटरवे 16 और नेशनल वाटरवे 2। नेशनल वाटरवे 16 कनेक्ट करता है कछार डिस्ट्रिक्ट का लखीमपुर टू करीमगंज डिस्ट्रिक्ट का भांगा, ठीक है, करीमगंज डिस्ट्रिक्ट, ये नेशनल वाटरवे 16 है। और धुबरी टू सोदिया ये नेशनल वाटरवे 2 है। एंड आपको याद रखना है नेशनल वाटरवे 1 which is Varanasi to Hooghly, Varanasi to Haldia via this Hooghly river, national waterway 1, ठीक है। So that's it student, I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। ये एक वन शेड वीडियो है, जो भी ये पूरा वीडियो देख लिया है थैंक यू टू देम। और अगर देखने के बाद आपको अच्छा लगा है, आपको कुछ Assam के बारे में सीखने को मिला है, सो काइंडली आप अपने दोस्तों के बीच में ये शेयर करिए। And it is one of the most important video जो लास्ट तक आया है उसके लिए थैंक यू, ठीक है। और आपको अच्छा लगा तो काइंडली एक अच्छा सा कमेंट करिए, ओके, और एटलीस्ट 2-3 लोगों के पास शेयर कर दीजिए, ठीक है। That's it, good bye.